आपने कहा कि पानी में यादाश्ट होती है। क्या उस यादाश्ट के स्तर को अपने जीवन में लाने की कोई संभावना है? क्या इसके लिए कोई वैज्ञानिक सबूत या आध्यात्मिक सबूत है? या कोई दूसरा सबूत उपलब्ध है? चूकी मैं एक रसायन शास्त्री हूँ। इनसान के लिए औसतन जितना पानी उपलब्ध था पीने योग के पानी, आज उसका सिर्फ 20 प्रतिशत बचा है। कहते हैं कि 2025 तक हमारे पास केवल 7 प्रतिशत बचेगा 1947 के तुलना में। प्रतिव्यक्ति हर इनसान के लिए केवल इतना पानी ही उपलब्ध होगा। तो इस वज़े से पानी के उपर बहुत सारी रिसर्च चल रही है। ज्यादातर काम इस दिशा में शुरू हुआ लेकिन धीरे धीरे वो इसमें गहरे और गहरे जाते गए और उन्हें पता चला। एक रसायन शास्त्री होने के नाते आपको ये जरूर पता होगा कि पानी के रसायने घटकों को बदले बिना आप उसकी आन्विक संरचना को यूँ अलग तरह से वेवस्तित कर सकते हैं कि पानी अब बिलकुल अलग तरह से बरताव करेगा अपने आम बरताव की तुलना मे ये इस हद तक समवेदन शील है कि अगर मैं अपने हाथ में एक ग्लास पानी लूँ और उसे खास तरह से देखूँ और आपको दूँ तो आपको बहुत फायदा होगा अगर मैं इसे दूसरी तरह से देखकर आपको दूँ तो आप बिमार पड़ जाएंगे यंद विश्वास नहीं रहा ये विज्ञान है मैं आपको एक घटना बताता हूँ लगभग सत्रा साल पहले मैंने एक नब्बे दिन के कारेक्रम की गोशना की नब्बे दिन का कारेक्रम किस लिए? भूत शुद्धी को योग का सबसे मौलिक पहलू माना जाता है भूत शुद्धी का मतलब है आप भूत जानते हैं, पंच भूत, प्रकृती के पांच तत्व पृत्वी, जल, अगनी, वायू और आकाश प्रकृती में ये पांच तत्व हैं ये पाँच तत्व ही वो मूल घटक हैं जिनसे ये शरीर बना है, ये ग्रह बना है, पुरा ब्रहमांड बना है, ये पूरा अस्टित्व एक तरह से इन पाँच तत्व का खेल है तो भूत शुद्धी का उदेश है हमारे सिस्टम में इन पांच तत्वों को शुद्ध करना ये पांच तत्व मेरे भीतर कैसे परताफ करते हैं यही मेरे गुणों को तै करेगा इस आधार पर भूत शुद्धी योग का मूल रूप है बाकी सबकुछ इसी से निकला है जो विभिन लोगो द्वारा इसे छोटे-छोटे टुकडों में सिखाया जाता है इसकी समरूपता को समझे बिना लेकिन इसका उदेश है पांच तत्वों को अपने नियंतरण में लेना जब आप भूत शुद्धी का एक खास समय तक अभ्यास करते हैं तब आपको भूत सिद्धी प्राप्थ होती है यानि कि पांच तत्वों पर आपका पूरा नियंतरण है इस हद तक कि इस तरह की कई घटनाएं हुई है जहां अपना शरीर छोड़ने के समय एक योगी कमरे में जाते हैं लोग कमरे को बाहर से बंद कर देते हैं और कुछ दिनों के बाद जब लोग कमरा खोलते हैं तो वो वहां नहीं होते क्योंकि वो खुद को पदार्थ विहीन बना लेते हैं वो नहीं चाहते कि आपको उनका अंतिम संसकार करना पड़े या किसी को उन्हें कबर तक उठा कर ले जाना पड़े वो वस अपने सिस्टम को पदार्थ विहीन कर लेते हैं तो 17 साल पहले मैंने पहली बार एक कारेक्रम की गोशना की 90 दिन का कारेक्रम 90 दिन इसलिए क्योंकि लगभग 40 से 48 दिनों में हमारा सिस्टम तत्व के स्थर पर एक चक्र से गुजरता है इसे एक मंडल कहते हैं हर 40 से 48 दिनों में ये सिस्टम एक तरह के चक्र से होकर गुजरता है इसी कारण अगर आप किसी आयरुवेदिक डॉक्टर या सिद्ध वैद्य के पास जाते हैं तो वो आपको हमेशा 40 या 48 दिनों के लिए दवा देंगे उस चक्र का उप्योग करने के लिए जो इस शरीर का स्वाभाविक चक्र है तो मैंने कहा कम से कम दो मंडल तीन बहतर होते लेकिन अगर मैं तीन कहूं तो कई चीजें होंगी मैंने कहा अगर आप कम से कम दो मंडलों की साधना करते हैं तो आप सिस्टम पर नियंतरन पा सकते हैं जो लोग आना चाहते हैं वो आएं और मैं शहर छोड़ कर चला गया क्योंकि मुझे पता था कि काफी ड्रामा होगा अब एक परिवार में पती 90 दिनों के लिए जाना चाहता है तो पत्नी कथक करने लगीगी पत्नी 90 दिनों के लिए जाना चाहती है तो पती घर में रजनी कांत की तरह पेश आएगा गुस्से में भरा आदमी एक हीरो की तरह इधर उधर चलेगा कई तरह का नाटक होगा तो मैं वहाँ नहीं होना चाहता मैंने कहा जो आना चाहते हैं वो आएग ये आपके उपर है तो उसके बाद मैं वापस आया और एक परिवार में गया जिनने मैं अच्छे से जानता था ये हमारी महमान नवाजी का एक आम हिस्सा है कि जब कोई घर आता है तो सबसे पहले आप पानी लेकर आते हैं तो ये महिला मेरे ले पानी लाई और वो अचानक काली की तरह लगने लगी सिर्फ कथक नहीं, वो काली की तरह थी मैंने उसे देखा, वो एक अच्छी महिला है लेकिन आज वो काली के रूप में है तो मैंने उसे देखा, उसने मुझे पानी दिया और मैंने का, मा, मुझे ये पानी नहीं चाहिए मुझे ये पानी पेनी की जरुरत नहीं है आप अभी काली की तरह हैं मुझे अभी काली का प्रसाद नहीं चाहिए, मैं ठीक हूँ, उसने का, क्यों, क्या मैंने जहर मिलाया, मैंने का, आपको जहर मिलानी की जरुरत नहीं है, ये पहले ही हो चुका है, फिर मैंने का, आप इस ग्लास में से एक गूट पीजे, उसने ग्लास से एक गूट पिया, फ मैंने कहा बस यही अंतर है, अब आपके शरीर में 70 प्रतिशत से ज्यादा पानी है, अगर इस सिस्टम में पानी मीठे तरीके से व्यभार करता है, तो क्या आप कम से कम 70 प्रतिशत मीठे होंगे? अगर हवा और प्रित्विय आपके भीतर मीठा व्यभार करते हैं, तो क्या आप कम से कम 90 प्रतिशत मीठे होंगे? आकाश कभी किसी को परिशान नहीं करता, यह न? तो योग का मूल विज्ञान भूत शुद्धी के बारे में हैं, शरीर के तत्वों पर नियंदरन पाना, सिस्टम के तत्वों पर नियंदरन होने के बाद, आप अपने आसपास के तत्वों को भी प्रभावित कर सकते हैं, असल में जीवन के साथ आपका पूरा काम, दुनि अगर आपके पास इन पर महरत है, तो जो आप चाहते हैं, आपको उस बारे में सोचना भी नहीं पड़ेगा, आपका इरादा, आपको मन में विचार भी नहीं लाना पड़ेगा, इससे पहले कि आप सोचें, आपके लिए जीवन उसी तरह से होने लगेगा, तो सफलता दोड़ना आसान है चड़ाई में, निश्चत रूप से ढलान में, है ना, क्या कोई वैग्यानिक सबूत मौझूद है, आज इस बारे में परियाप्त वैग्यानिक सबूत मौझूद है, कि कैसे पानी के आणविक सनरचना को अलग तरह से व्यवस्थित किया जा सकता है, र आपको किसी के भी हाथ से पानी नहीं लेना चाहिए, खाना नहीं लेना चाहिए, इन्हें खास तरीके से और सिर्फ तभी लेना चाहिए, जब देने वाले के इरादे नेखो, उन्हें बाते बताई थी, लेकिन जब आपकी दादी नहीं कहा, समस्या ये है, कि अगर ये अश्चिम से आता है, तो ये विग्यान बन जाता है। इससे बदलना होगा, आपकी पीड़ी के लोग, इसे बदलने की जिम्रारी आपकी है, कि भले ये पूर्व से आया हो, अगर ये विग्यान है, तो ये विग्यान है। झाल झाल